Chardikala Fast news.
नमस्कार, मैं रचना शर्मा Chardikla Time T V देख रहे सभी दर्शकों का स्वागत करती हूं। आप देख रहे हैं फास्ट न्यूज।
दिल्ली की तिहाड़ जेल से गैंगवार की बड़ी खबर सामने आई है। गैंगवार में गैंगस्टर टिल्लू ताजपुरिया की हत्या कर दी गई है। फिलहाल पूरी घटना के बाद से दिल्ली पुलिस में हड़कंप मच गया है। मामले की जांच फिलहाल अभी जारी है। जानकारी के अनुसार जेल के अंदर दो गुटों में भिड़ंत हुई और इस दौरान गैंगस्टर टिल्लू पर भी जानलेवा हमला किया गया। बाद में तिहाड़ जेल प्रशासन द्वारा जख्मी गैंगस्टर टिल्लू को दीनदयाल उपाध्याय अस्पताल में भर्ती करवाया गया था, जहां पर बाद में उसकी मौत हो गई। बताया जा रहा है कि जितेंद्र गोगी गैंग के गैंगस्टर राजेश बवानिया, योगेश टुंडा, दीपक तितर और रंचो ने टिल्लू पर यह जानलेवा हमला किया है। दूसरे गैंग के लोगों ने टिल्लू की हत्या को अंजाम दिया है। टिल्लू ताजपुरिया चौबीस सितंबर दो हज़ार इक्कीस में दिल्ली के रोहिणी कोर्ट में हुए शूटआउट का मास्टरमाइंड था। कोर्ट में गैंगस्टर जितेंद्र गोगी की हत्या के लिए गैंगस्टर टिल्लू ने दोनों शूटरों को ट्रेनिंग दिलाई थी। कनाडा तेजी से गैंगस्टरों के लिए एक सुरक्षित पनाहगाह बनता जा रहा है, जो भारत में कई आपराधिक गतिविधियों में शामिल हैं। कनाडा के भगोड़े टॉप पच्चीस मोस्ट वांटेड अपराधियों की लिस्ट जारी की गई है। इस लिस्ट में पंजाबी सिंगर सिद्धू मूसेवाला मर्डर के मास्टरमाइंड गैंगस्टर सतिंदरजीत सिंह उर्फ गोल्डी बराड़ को भी भारत के बाद कनाडा में मोस्ट वांटेड अपराधियों की सूची में डाला गया है। कनाडा के भगोड़े टॉप पच्चीस मोस्ट वांटेड अपराधियों में उसे शामिल किया गया है। कनाडा सरकार की तरफ से उसे बियॉन्ड the lookout सूची में रखा गया है। गोल्डी बराड़ पहले ही भारत सरकार द्वारा वांटेड है। सिद्धू मूसेवाला हत्याकांड के बाद इंटरपोल पर भी उसके खिलाफ रेड नोटिस जारी हो चुका है। गोल्डी बराड़ कुख्यात गैंगस्टर लॉरेंस का करीबी है। लॉरेंस इस समय तिहाड़ जेल में बंद है। टेरर लिंक पर एन आई ए ने बड़ा एक्शन लेते हुए जम्मू कश्मीर में बारह से ज्यादा जगहों पर छापेमारी की है। राष्ट्रीय जांच एजेंसी एन आई ए ने कैडर और ओवरग्राउंड वर्कर्स द्वारा रची गई आतंकवादी गतिविधियों को अंजाम देने के लिए आपराधिक साजिश का पता लगाने के लिए पिछले साल दर्ज एक मामले की जांच के सिलसिले में जम्मू कश्मीर में बारह स्थानों पर तलाशी ली। यह मामला पाकिस्तानी कमांडर और संचालकों के इशारे पर रची गई आतंकवादी और विध्वंसक गतिविधियों को अंजाम देने की आपराधिक साजिश से संबंधित है। बिहार के मुजफ्फरपुर से बड़ी खबर है। यहां भीषण आगजनी में चार बच्चे जिंदा जल गए, जबकि छह से अधिक लोग आग में झुलस गए। आग लगने के कारणों का पता नहीं चल पाया। घायलों को अस्पताल में भर्ती किया गया है। यह घटना सदर थाना क्षेत्र के रामदयालु स्टेशन के निकट की है। यहां पर रात करीब एक बजे एक झोंपड़ी में आग लग गई और इस दौरान सो रहे चार बच्चे जिंदा जल गए। घटना में कई लोग आग में झुलस भी गए। बताया जा रहा है कि जब आग लगी तो ये सभी सोए हुए थे। घटना के बाद इलाके में हड़कंप मच गया।
प्रधानमंत्री रोजगार मेले का पांचवां संस्करण सोलह मई को आयोजित किया जाएगा। इस दौरान बाईस राज्यों के पैंतालीस केंद्रों पर इस दिन रोजगार मेले का आयोजन होगा। प्रधानमंत्री मोदी अपने हाथों से नियुक्ति पत्र बांटेंगे। रोजगार मेले का अगला संस्करण मोदी सरकार के नौ साल पूरे होने पर आयोजित हो रहा है। बता दें कि साल दो हज़ार चौदह के सोलह मई को ही भाजपा की अगुवाई में एन डी ए ने केंद्र में सरकार बनाई थी। पी एम मोदी आगामी सोलह मई को सत्तर हजार से अधिक युवाओं को नियुक्ति पत्र सौंपेंगे। पी एम मोदी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बेरोजगार युवाओं को ज्वाइनिंग लेटर जारी करेंगे। वहीं बी जे पी इस दिन को अहम बनाने के लिए अलग अलग राज्यों में तैयारी भी शुरू कर चुकी है। वरिष्ठ मंत्रियों को अलग अलग केंद्रों पर रोजगार मेलों में उपस्थित रहने को कहा गया है। बीते साल अक्टूबर माह में प्रधानमंत्री ने रोजगार मेला योजना लॉन्च किया था। पहला रोजगार मेला बाईस अक्टूबर दो हज़ार बाईस को आयोजित किया गया था। जी एस टी कलेक्शन अप्रैल में सालाना आधार पर बारह प्रतिशत बढ़कर एक करोड़ सतासी लाख रुपए पर पहुंच गया है। यह किसी एक महीने में जुटाया गया सबसे अधिक जी एस टी राजस्व है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस रिकॉर्ड जी एस टी कलेक्शन को भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए बड़ी खबर करार दिया है। प्रधानमंत्री मोदी ने एक ट्वीट में कहा कि भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए बड़ी खबर, टैक्स की कम दर के बावजूद टैक्स कलेक्शन बढ़ना जी एस टी की सफलता को बताता है। यह बताता है कि जी एस टी ने एकीकरण और अनुपालन को किस तरह बढ़ाया है। बता दें कि जुलाई दो हज़ार सत्रह में जी एस टी सिस्टम लागू होने के बाद से सबसे ज्यादा टैक्स कलेक्शन का पिछला रिकॉर्ड एक करोड़ अड़सठ लाख रुपए था, जो पिछले साल अप्रैल में बना था। आज से सभी सरकारी दफ्तरों का समय बदल गया है। आज पंजाब के सभी सरकारी दफ्तर सुबह साढ़े सात बजे खुल गए। पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान भी आज अपने दफ्तर सुबह साढ़े सात बजे पहुंचे। चंडीगढ़ में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए सी एम मान ने कहा कि राज्य के सभी सरकारी दफ्तर आज साढ़े सात बजे खुलेंगे, जो दोपहर दो बजे तक खुले रहेंगे। उन्होंने कहा कि वे खुद भी सात बजकर अट्ठाईस मिनट पर दफ्तर पहुंच गए थे। उक्त फैसला लोगों से बातचीत के बाद उनकी सहमति से पंद्रह जुलाई तक लिया गया है। मीडिया से बातचीत करते हुए सी एम मान ने कहा कि दफ्तरों का समय बदलने से कई फायदे होंगे और अगर जरूरत पड़ी तो ये समय पंद्रह जुलाई से आगे तक बढ़ा दिया जाएगा। इस नए समय के अनुसार सरकारी दफ्तरों में बिजली की खपत घटेगी। सी एम मान ने यह भी कहा कि देश में आज से पहले ऐसा फैसला कभी नहीं हुआ। साथ ही उन्होंने कहा कि स्कूलों और दफ्तरों का समय एक जैसा है और बच्चों के साथ माता पिता को भी छुट्टी हो जाएगी। वहीं पंजाब के सभी मंत्री अधिकारी भी समय समय पर अपने दफ्तर पहुंचे। आम आदमी पार्टी के संयोजक और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल छह मई को जालंधर पहुंचेंगे। दरअसल सी एम केजरीवाल जालंधर लोकसभा चुनाव के उम्मीदवार सुशील कुमार रिंकू के हक में रोड शो और रैली करेंगे। बताया जा रहा है कि केजरीवाल दो दिन जालंधर में चुनाव प्रचार करेंगे। बता दें कि दस मई को जालंधर लोकसभा उपचुनाव के लिए मतदान होने जा रहे हैं, जिसका नतीजा तेरह मई को घोषित किया जाएगा। वहीं हर राजनीतिक दल द्वारा अपने अपने उम्मीदवार की जीत सुनिश्चित करने के लिए जोर लगाया जा रहा है। बात चाहे आम आदमी पार्टी के उम्मीदवार की हो या कांग्रेस पार्टी या फिर भाजपा या अकाली दल बसपा गठबंधन के उम्मीदवार की। अब देखना यह है कि जनता किसकी झोली में जीत का तगमा डालती है। यूक्रेन के खिलाफ जंग में रूस को भी हाल के दिनों में खासा नुकसान उठाना पड़ा है और दिसंबर दो हज़ार बाईस के बाद से अब तक यानी बीते पांच महीनों में उसके बीस हजार से अधिक सैनिक मारे जा चुके हैं, जबकि एक लाख से अधिक घायल हुए हैं। व्हाइट हाउस के अधिकारी जॉन किर्बी ने यह दावा करते हुए कहा है कि रूस ने अपने सैन्य भंडार और अपने सशस्त्र बलों को खत्म कर दिया है। अमेरिका का अनुमान है कि दिसंबर के बाद से एक लाख रूसी सैनिक हताहत हुए हैं, जिनमें बीस हजार सैनिकों की मौत हो चुकी है। सूडान में फंसे भारतीयों को सुरक्षित स्वदेश लाया जा रहा है। ऑपरेशन कावेरी अभियान के तहत जेद्दा से दसवीं उड़ान में दो सौ इकतीस भारतीयों को अहमदाबाद लाया गया। विदेश मंत्रालय ने जानकारी देते हुए कहा कि ऑपरेशन कावेरी के तहत भारतीय नागरिकों को लेकर दसवां विमान जेद्दा से रवाना हुआ, क्योंकि संघर्षग्रस्त सूडान में लड़ाई अब भी जारी है। इससे पहले सोमवार को संकटग्रस्त सूडान से कुल एक सौ छियासी भारतीय नौवीं आउटबाउंड फ्लाइट से ऑपरेशन कावेरी के तहत कोची पहुंचे थे। पिछले कुछ दिनों में लगभग दो हज़ार तीन सौ से अधिक भारतीयों को वहां से निकाला गया है। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के पोते अरुण गांधी का मंगलवार को महाराष्ट्र के कोल्हापुर में निधन हो गया। वह उनानवे वर्ष के थे। यह जानकारी परिवार के सूत्रों ने दी। परिवार के सूत्रों ने बताया कि वह कुछ समय से बीमार थे। अरुण गांधी के बेटे तुषार गांधी ने बताया कि लेखक एवं सामाजिक राजनीतिक कार्यकर्ता अरुण गांधी का अंतिम संस्कार आज कोल्हापुर में किया जा रहा है। अरुण गांधी का जन्म डरबन में चौदह अप्रैल उन्नीस सौ चौंतीस को हुआ था। वह मनीलाल गांधी और सुशीला मशरूवाला के बेटे थे। अरुण गांधी अपने दादा के पद चिन्हों पर चलते हुए एक सामाजिक कार्यकर्ता बने। उत्तराखंड के चारों धामों में बर्फबारी और बारिश का दौर लगातार जारी है। खराब मौसम होने के बाद भी इन धामों में भक्तों का सैलाब उमड़ रहा है। बाबा केदारनाथ का धाम इन दिनों बर्फ से ढका हुआ है। उच्च हिमालयी क्षेत्रों में बारिश और बर्फबारी की संभावना को देखते हुए मौसम विभाग की ओर से अगले दो तीन दिनों के लिए अलर्ट जारी किया गया है। वहीं केदारनाथ धाम के दर्शन के लिए रजिस्ट्रेशन तीन मई तक के लिए बंद कर दिया गया। वहीं प्रशासन ने केदारनाथ धाम आने वाले श्रद्धालुओं से सुरक्षा की अपील की है। उन्होंने सभी यात्रियों से अपील करते हुए कहा कि सभी यात्री अपनी सुरक्षा का विशेष ध्यान रखें और राज्य सरकार एवं जिला प्रशासन द्वारा जारी दिशा निर्देशों का पालन करते हुए जिला प्रशासन का सहयोग करें। उन्होंने सभी तीर्थयात्रियों से मौसम ठीक होने पर ही केदारनाथ की यात्रा शुरू करने की अपील की। बता दें कि पिछले कई दिनों से चारों धामों में बर्फबारी और बारिश का सिलसिला लगातार जारी है।
फिलहाल फास्ट न्यूज में इतना ही और नए समाचारों के साथ फिर से हाजिर होंगे। तब तक के लिए देखते रहिए Chardikla time TV.
Chardikla Fast news.